नमस्कार दोस्तों, जैसा कि आप सभी को पता होगा कि यूपी बोर्ड ने मॉडल पेपर जारी कर दिया है। तो चलिए आज हम आपको विज्ञान का मॉडल पेपर दिखा देते हैं। गणित का मॉडल पेपर हमने दिखा दिया है पहले वीडियो में, उसका लिंक हमने डिस्क्रिप्शन में दिया है, जा कर के आप उसको देख सकते हैं। तो चलिए आज के इस पेपर को देखते हैं और जो मॉडल इस पेपर का है सेम यही मॉडल आपके बोर्ड एग्जाम का पेपर का होगा, यानी जिस प्रकार के क्वेश्चन इसमें आएंगे उसी प्रकार आपके पेपर में भी आएंगे। ठीक, तो चलिए आज की इस वीडियो को शुरू करते हैं। यदि वीडियो अच्छा लगेगा तो लाइक कीजिएगा, चैनल पर नए आए हो तो सब्सक्राइब कीजिएगा, जिससे नए नए वीडियो आप तक सबसे पहले पहुंचेंगे। तो देखिए यहाँ पर ये प्रतिदर्श प्रश्न पत्र है, यानी मॉडल है उसका, और विज्ञान है ये। और देखिए कक्षा दस का है, पूर्णांक आपका सत्तर है और तीन घंटे पंद्रह मिनट आपको एग्जाम में मिलने वाले हैं। प्रारंभ के पंद्रह मिनट आपको प्रश्न पत्र पढ़ने के लिए दिया जाएगा और जो सामान्य निर्देश दिए जाएंगे चलिए उनको भी पढ़ते हैं। यह प्रश्न पत्र तीन खंडों का ख ग में विभाजित है। प्रत्येक खंड का पहला प्रश्न बहुविकल्पीय है, जिसमें चार उत्तर दिए गए हैं। सही विकल्प चुनकर अपनी उत्तर पुस्तिका में लिखना है। ठीक, तीसरा निर्देश है, प्रत्येक खंड के सभी प्रश्न एक साथ करना आवश्यक है। प्रत्येक खंड नए पृष्ठ से प्रारंभ किया जाए। सभी प्रश्न अनिवार्य हैं। प्रश्नों के निर्धारित अंक उनके सम्मुख दिए गए हैं। आवश्यकता अनुसार अपने उत्तरों की पुष्टि स्वच्छ एवं नामांकित चित्रों तथा रासायनिक समीकरणों द्वारा आपको करना है। अब देखिए यहाँ से आपका खंड का शुरू होता है और ये सभी क्वेश्चन एक एक नंबर के हैं। ठीक, यहाँ पर जितने भी दिए जा रहे हैं। तो चलिए देखते हैं पहले प्रश्न को। किसी वस्तु का वस्तु से बड़ा आभासी प्रतिबिंब बन सकता है, यानी कोई भी वस्तु है उसका वस्तु से बड़ा आभासी प्रतिबिंब बनता है किसके द्वारा? ऑप्शन नंबर एक है उत्तल दर्पण, ऑप्शन नंबर दो है समतल दर्पण, तीसरा है अवतल दर्पण और चौथा है अवतल लेंस द्वारा। ठीक, तो जो सही है उसमें आप टिक कीजिए। और देखिए दूसरा प्रश्न है, दूसरा प्रश्न है प्रतिरोधकता का एसआई मात्रक है। इसमें पहला ऑप्शन है ओम मीटर स्क्वायर, दूसरा कूलाम, तीसरा है वोल्ट मीटर, चौथा है ओम। ठीक, जो सही है आप उसे चूज कीजिए और इनकी प्रैक्टिस आपको ज़रूर करना है। ग नंबर है विद्युत धारा का उत्पन्न करने की युक्ति को कहते हैं, यानी विद्युत धारा उत्पन्न करने की युक्ति कौन सी है? नंबर एक जनित्र, नंबर दो गैल्वे गैल्वेनोमीटर, नंबर तीन एमीटर, नंबर चार मोटर। ठीक, अब देखते हैं घ नंबर का क्वेश्चन यहाँ पर है, अभिनेत्र लेंस की फोकस दूरी में परिवर्तन किया जाता है किसके द्वारा? नंबर एक पुतली द्वारा, नंबर दो दृष्टिपटल द्वारा, नंबर तीन पक्ष्माभी द्वारा, नंबर चार परितारिका द्वारा। ठीक, अब देखते हैं दूसरे का का नंबर प्रश्न। ये कहता है वाहनों में किस प्रकार के दर्पण को पश्च दृश्य दर्पण के रूप में वरीयता दी जाती है और क्यों दी जाती है? ठीक, इसका आंसर होगा उत्तल दर्पण। ठीक, अब आप इनके सभी आंसर आप पढ़ लीजिएगा और सभी का आंसर आप तैयार कर लीजिए और अच्छी तरीके से तैयारी कीजिए, क्योंकि पेपर इस बार बहुत अच्छी तरीके से होने वाले हैं। तो दूसरा प्रश्न है, किसी अवतल लेंस की फोकस दूरी 15 सेंटीमीटर है। वस्तु को लेंस से कितनी दूरी पर रखें कि इसके द्वारा वस्तु का लेंस से 10 सेंटीमीटर दूरी पर प्रतिबिंब बने। ठीक, अब देखिएगा नंबर, जरा दूरदृष्टि दोष क्या है, इसका निवारण कैसे हो सकता है। अब तीसरे का का नंबर प्रश्न है, प्रकाश के परावर्तन के नियम लिखिए। 20 सेंटीमीटर वक्रता त्रिज्या वाले अवतल दर्पण के सामने नंबर एक पाँच सेंटीमीटर दूरी पर, नंबर दो पंद्रह सेंटीमीटर दूरी पर कोई वस्तु रखने पर प्रत्येक स्थिति में प्रतिबिंब कहाँ और कैसे बनेगा आपको ज्ञात करना है। ठीक, अब या तो वो वाला प्रश्न नहीं आता है तो अथवा में है आपके सामने। लेंस क्या होता है, प्रकाशित गुणों के आधार पर यह कितने प्रकार के होते हैं। उत्तर लेंस के प्रथम फोकस तथा लेंस के बीच पर स्थित वस्तु के प्रतिबिंब का बनना किरण आरेख खींच करके आपको दर्शाना है। चार अंक का ये क्वेश्चन है। अब देखिए खा नंबर क्वेश्चन क्या कहता है, किसी चालक का प्रतिरोध किन कारकों पर निर्भर करता है। दिए गए पदार्थ के किसी एल लंबाई तथा ए मोटाई के तार का प्रतिरोध चार ओम है। इस पदार्थ के किसी अन्य तार का प्रतिरोध क्या होगा जिसकी लंबाई वन अपान टू तथा मोटाई टू ए है। यदि वो नहीं आता है तो अथवा का विकल्प आपके सामने है, घबराइए मत। विद्युत विभवांतर की परिभाषा तथा मात्रक लिखिए। दस ओम, बीस ओम, तीस ओम के प्रतिरोध यदि समांतर क्रम श्रेणी क्रम में जोड़ा जाए तो समतुल्य प्रतिरोध की गणना करना है। चार अंक का क्वेश्चन है। अब देखिए यहाँ पर है, विद्युत मोटर का नामांकित आरेख खींचकर सिद्धांत तथा कार्यविधि आपको बताना है। यदि नहीं आता है तो अथवा है। अथवा में देखिए अगला क्वेश्चन क्या है, परिनालिका किसे कहते हैं, परिनालिका चुंबक की भांति कैसे व्यवहार करती है। किसी क्षण चुंबक की सहायता से विद्युत धारावाही परिनालिका के उत्तर तथा दक्षिण ध्रुव का निर्धारण कैसे किया जा सकता है। अब देखिए खंड खा यहाँ से स्टार्ट होता है, तो खंड खा में जो भी बहुविकल्पीय प्रश्न आपको देखने को मिलेंगे। तो देखिए पहला प्रश्न जो है, Z N plus C U S O four, Z N S O four plus C U रासायनिक अभिक्रिया किस प्रकार की है। पहला ऑप्शन है संयोजन, दूसरा है विस्थापन, तीसरा ऑप्शन है द्विविस्थापन, चौथा है वियोजन। ठीक, तो आप इसका सही आंसर चूज कीजिए और इनको पढ़िए। देखिए दूसरा, कठोरता को हटाने के लिए निम्न में से किसका उपयोग किया जाता है। पहला है बेकिंग सोडा, दूसरा है धावन सोडा, तीसरा विरंजक चूर्ण, चौथा प्लास्टर ऑफ पेरिस। ठीक, आप सभी की तैयारी अच्छी तरीके से कीजिए। देखिएगा नंबर है, निम्न में से किस यौगिक में ओ OH एक क्रियात्मक समूह है। देखिए पहला है ब्यूटेनोन, दूसरा है ब्यूटेनॉल, तीसरा ब्यूटेनोइक अम्ल, चौथा है ब्यूटेनल। ठीक, इसका भी आंसर आप पता कीजिए। देखिए यहाँ से छठवें का का नंबर शुरू होता है, दो दो अंक वाले प्रश्न। रेडॉक्स अभिक्रिया से आप क्या समझते हैं, रासायनिक अभिक्रिया का उदाहरण देकर समझाइए।
बेकिंग सोडा बनाने की विधि तथा उपयोग लिखिए। आधुनिक आवर्त नियम क्या है? आवर्त सारणी के किसी आवर्त में बाएँ से दाएँ जाने पर परमाणु त्रिज्या में क्या परिवर्तन होता है? ठीक, अब देखिए इन सभी का आपको आईयूपीएसी नाम लिखना है, तो इनका आप स्क्रीनशॉट लेकर के इनका आईयूपीएसी आप तैयार कर लीजिए, दो अंक का ये है। ठीक, तो चलिए चलते हैं अगले क्वेश्चन पर। यहाँ से खा नंबर है, संक्षारण किसे कहते हैं? धातुओं की संक्षारण रोकने की कोई दो विधियाँ हमें लिखना है। आठवां प्रश्न आया तो आठवें प्रश्न में देखते हैं निम्नलिखित पर आपको टिप्पणी लिखना है। सात अंक का ये क्वेश्चन है, ध्यान दीजिए, इसे मत छोड़िएगा। कार्बनिक यौगिकों में प्रतिस्थापन अभिक्रिया, साबुन की सफाई प्रक्रिया, समजातीय श्रेणी। ठीक, नहीं आता है यदि आपको तो अथवा विकल्प आपके सामने है। निम्नलिखित का रासायनिक समीकरण लिखिए। एथेनॉल सोडियम के साथ अभिक्रिया करता है। एथिल एल्कोहल को चार सौ तिरालीस केल्विन ताप पर सांद्र सल्फ्यूरिक अम्ल के साथ गर्म किया जाता है। मीथेन को वायु में जलाया जाता है। एथेनॉइक अम्ल एथेनॉल के साथ अभिक्रिया करता है। तो चलिए देखते हैं पांचवा। पांचवा है एथेनॉइक अम्ल सोडियम कार्बोनेट से क्रिया करता है। एथेनॉइक अम्ल की सोडियम हाइड्रोजन कार्बोनेट के साथ क्रिया। एथिल एल्कोहल का क्षारीय के एम एन ओ फोर की उपस्थिति में ऑक्सीकरण। ठीक, अब यहाँ से आपका खंड गा जो है वो स्टार्ट होता है। इसमें भी आपको पहले बहुविकल्पीय क्वेश्चन मिलेंगे। तो वह विकल्पीय में देखिए नौका का निम्न में से कौन मानव में मादा जनन तंत्र का भाग नहीं है? पहला है अंडाशय, दूसरा गर्भाशय, तीसरा शुक्रवाहिनी, चौथा है डिंबवाहिनी। ठीक, तो पता कीजिए आंसर इसका बुक में सब दिया गया है। ठीक, दूसरा क्वेश्चन है जीवाश्म ऊर्जा का स्रोत है। पहला ऑप्शन है पवन ऊर्जा, दूसरा है सौर ऊर्जा, तीसरा है कोयला, चौथा है विद्युत ऊर्जा, सॉरी जल विद्युत। ठीक, अब देखते हैं गा नंबर क्वेश्चन। गा नंबर है पवन चक्कियों का उपयोग किन कार्यों को करने में होता है? पहला ऑप्शन यांत्रिक कार्य, दूसरा रासायनिक कार्य, तीसरा दोनों कार्य, चौथा इनमें से कोई नहीं। ठीक, तो अब देखिए घा नंबर क्वेश्चन, वे पदार्थ जो जैविक प्रक्रम द्वारा अपघटित हो जाते हैं क्या कहलाते हैं? ठीक, तो पहला ऑप्शन जैव निम्नीकरणीय, दूसरा अजैव निम्नीकरणीय, तीसरा जैव उच्चीकरणीय, चौथा इनमें से कोई नहीं। अब देखिए दसवें का क्वेश्चन स्टार्ट होता है। दसवें का का स्वपोषी पोषण के लिए आवश्यक परिस्थितियाँ कौन सी हैं, उसके जल उप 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 उत्पाद क्या है? ठीक, पुष्प के बीजांड का स्वच्छ नामांकित चित्र बनाना है। जैव निम्नीकरणीय पदार्थ पर्यावरण को किस प्रकार प्रभावित करते हैं ये भी वो बताना है। अब देखिए ग्यारहवें का का नंबर, कायिक प्रवर्धन क्या है, उदाहरण सहित वर्णन कीजिए। चार अंक का ये क्वेश्चन है। मादा जनन तंत्र का स्वच्छ नामांकित चित्र बनाइए तथा इसका संक्षिप्त वर्णन करना है। इसी प्रकार यही मॉडल आपके पेपर का रहेगा। अब ये क्वेश्चन देखिए, लिंग गुणसूत्र किसे कहते हैं, मानव में लिंग निर्धारण की प्रक्रिया को समझाना है। यदि नहीं आता है तो अथवा विकल्प आपके सामने है। अथवा में क्या करना है, जीवाश्म क्या है, वे जैव विकास प्रक्रम के विषय में क्या दर्शाते हैं। बारहवां प्रश्न स्टार्ट होता है, मानव पाचन तंत्र का नामांकित चित्र बनाकर आमाशय तथा क्षुद्रांत में होने वाली पाचन क्रिया का वर्णन कीजिए अथवा विकल्प सामने। पादपों में परिवहन से आप क्या समझते हैं, पौधों में जल, भोजन तथा अन्य पदार्थों के स्थानांतरण को स्पष्ट कीजिए। तो अब देखते हैं, अब यहाँ से आपका पेपर जो है वो खत्म होता है और आप इस पेपर के सभी क्वेश्चंस को करिए, इसका स्क्रीनशॉट लीजिए और यदि वीडियो अच्छा लगा है तो लाइक कीजिए, चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब कीजिए, जिससे नए नए वीडियो आप तक सबसे पहले पहुंचेंगे। मिलते हैं आपके साथ अगले वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।